हेलो अब्रीवन, वेलकम टू ओनलाइन स्टडी पॉइंट, आज है 27 अक्टूबर और आज किस वीडियो में हम 27 अक्टूबर से बनने वाले सभी इंपोर्टन करन्ट अफर के कोस्चन को डिस्कस करेंगे, वीडियो की दिया आप लोगों को पीडियफ चाहिए, तो आप हमार इस मोबाइल अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं, इसके लावा मेरे ही दुआरा आप लोगों के लिए वर्ल्ड जोग्राफी प्लस इंडियां जोग्राफी बेसिक से कवर कराई जा रही है, तो इसे भी आप पर्चेस कर सकते हैं, कल हमने क्या-क्या डिसकस किया था, क इसकी हाली में चाइना के दुआरा सिंजान 21 सैटलाइट लॉंच किया गया है, अंतरिक्ष मलबे को कम करने के लिए, और 2022 ऑसकर के लिए भारत की तरफ से कुंजगुल फिल्म को नॉमिनेट किया गया है, सभी मतदान के इंद्रों में डिजिटल मैपिंग के लिए, इलेक् की गई है, सत्य जी तरे, लाइफ टाइम अचीवेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया, मार्टिन स्कोर्स और इस्टिवन जाबा को, राइटिंग फॉर माइफ किताब लिखी गई है, रसकेन बॉंड के दुआरा, गीता गोपिना थे, जो कि अभी तक IMF की मुख्या आर् स्टार्ट करते हैं, आज का हमारा पहला और इंपॉर्टन कोश्चन, हाली में प्राइम मिनिस्टर नरेंदर मोदी ने प्रधान मंतरी आयुष्मान भारत हेल्थ इंफ्रस्ट्रक्चर मिशन के शुरुवात, ये कहां से की है, तो इसके शुरुवात इनों ने अपने ही नि साल चलने तक वाली ये योजना है, इसके तहट टोटल 65 करोर रुपए ये खर्च किये जाएंगे, मतलब कि ये बजट है कि इस मिशन के तहट 65 करोर रुपए ये खर्च किये जाएं, बेसिकली दूर दराज के शेतर में रहने वाले लोगों के लिए सभी तरह की हेल्थ फस लिप्षणी का उध्गाटन किया गया था, साथी क्लोंने रुद्राक्ष कन poczеंटर का इसी वारनसी से किया घ्यान व्यापी मस्जिद और कष्यव वश्वनात मंदिर वाला जो मुद्द है, यहां जो मंडू रेल्वे स्टेशन था इसका नाम बदल करके बनारस रेल्वे के दी हम बात करें तो यहां प्रधान मंतरी उज्जुला योजना के शुरुआत की गई थी प्रधान मंतरी उज्जुला 2.0 इसके शुरुआत उत्तर प्रदेस के महोबा से की गई जबकि उत्तर प्रदेस की राजधानी लखनों से लखनों को जो चार बाग रेलवे स्टेश था कि हाइपर सॉनिक जिर्कौन मिसायल का सफल परिक्षन तो यह रश्या ने किया था और करनाटक का 31 जिला बन गया है विजय नगर किस से अलग होकर के बना है विल आरी से अलग होकर के आप लोगों के लिए आज के दो इंपोर्टन सवाल है आरी किसे सम्मानित किया गया दोनों का अंसर आप लोग कॉमेंट बॉक्स में बताएंगे अगला कुश्चन है रक्षा मंत्राले ने एमके 54 तार पीडों खरीदने के लिए किस देश के साथ समझाता किया है तो यह समझाता भी हाली में भारत और अमेरिका के बीच में किया गया है तो यह डिफंस शेप्टर का आप लोगों के लिए कोश्चन मन जाता है ऐसे भी कोश्चन एक्जाम में देखने को मिलते हैं आप कह सकते हैं कि इंडियन नेवी की ताकत को और बढ़ावा देने के लिए भारत के रक्षा मंत्राले ने अमेरिका के साथ एमके 54 तार पीडों खरीदने का ये जो पूरा डील है ये कर लिया है इसके लिए भारत सरकार टोटल 423 करोर रुपए ये खर्च करने जा रही है इसके लावा अमेरिका से ही भारत ने एक और विमान खरीदा था यदि आप लोगों को याद होगा चीनुक हेलिकॉप्टर अमेरिका की बोइंग अलास्का पर किसका अधिकार है मतलब ये जो अलास्का है ये USA के अंतरगत को ये है और यहां मेकसिको में हुए हस्ताक्षर की तो भारत रशिया के बीच में S-400 मिसाइल को ले करके समझोता है भारत और फ्रांस के बीच में राफेल विमान को ले करके समझोता है जबकि बराक 8 विमान आप लोगों ने सुना होगा बराक 8 मिसाइल जो कि भारत और इस्राइल के बीच का एक समझो होता है यदि आप फर्स टाइम चैनल को विजट कर रहे हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें साथ ही बैल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आप लोगों को हमारे सभी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकें अगला कोश्चन है हाली में किस देश में नया सिक्षा कानून पारित किया गया है तो हाली में जो चाइना है इसके द्वारा एक नया सिक्षा कानून पारित किया गया है अब यह है क्या तो आप कैसकते हैं कि सिक्षा के छेत्र में बैसिकली देखा जाए तो इसकूलों में जो छोटे बच्चे होते हैं उ उसमें पहले ही चाइना के दुवारा एक नया प्रेस्ताव लाया गया या आपके सकते एक नया कानून बनाया गया जिसके तहत जो बच्चे हैं हफते में केवल तीन घंटे ही मोबाइल गेम खेल सकेंगे हलाकि वो अलग बात है कि चाइना ने पूरी दुनिया को पबजी कीलत लगाई अब ये चाहते हैं कि इस देश के जो बच्चे मेंटल प्रेसर से दूर रहें गेम कम खेलें और अब इन्हें इसकूलों में भी एक तरह का नियम लागू कर दिया गया है कि ये दी बच्चे को ह Jest φय नहों करक पर है सब 시간 कि वह फांगो जको कि ये ज़िए दुनिया की सबसे विश्वास घाती नदी भी कहा जाता है कलंबें ने आप لوगों अगला कोश्चन है हाली में भारत की पहली राजजिव वन्यजीव DNA प्रिक्षंद कर छहां किया गया तो इसका उद्गाटन अभी हाली महंरांस्ट के नाग्पुर में किया गया है अब इसपूस्चन को आप पढ़िये लिखा हुए भारत की पहली राज जीव वन्यजीव DNA परिक्षंग प्रयोक साला कहने का मतलब है कि एसा तो नहीं कि भारत की पहली ऐसी प्रयोक साला है ज्समें जिसमें कि वन्य जीवहों कि DNA का टेस्टिंग किया जाएगा है तो भारत में और सब Strike देहरादूर में है हैं लेकिन वहारत लिखा है मतलब voter की ऐसी पहली प्रयोक साला होगी वाइल लाइफ दिने प्रतर से राज्य का अधिकार होगा अभी कैस किस पूर पोर जया अन 당 पूर दूर्ध है महराज्ट का तो इस तरह का ये ऐसा पहला प्रयोक साला वाइल लाइफ डिये ने परिक्षन प्रयोक साला ऐसा पहला है जिसका उद्गाटन महरास्ट के नागपुर में किया गया है देखे यहां लिखा भी हुआ है भारत का पहला राजजी सरकार का स्वामित होगा ऐसा यह प्रयोक साला है महराश्ट में इस्तित है कैपिटल है मुंबई मुख्यमंतरी भगा सिंग कोश्यारी राजजी पाल है सुरी यहां गरत मैंने कह दिया मुख्यमंतरी उद्धा ठाकरे राजजी पाल है भगस सिंग कोश्यारी यहां बात की जारी भारत के पहले की तो देखे दिल्ली में अभी क्या शुरू किया गया था लैब ऑन विल्स यह तो पहले शुरू किया गया था हाली की दिनों में यहां आंगान वाडी ओन विल्स इस सुविधा की भी शुरूआत की गई भारत का पहला सिगनेचर ब्रिज इसका उधगाटन दिल्ली में यमुना नदी पर किया गया था मुख्यमंतरी अरविंद केजरी वाल ने इसका उधगाटन किया था बैंगलोर की पहला त्यारता हुआ बास्केट बॉलकोट ने की फ्लोटिंग बास्केट बॉलकोट मुंबई में श्वापिट किया गया, नाकपूर से भी आप नितिन जैराम गटकरी जी, इन्होंने इसी नागपुर से भारत के पहले LPG सेंत्र कभिद गाटन किया था, संत्रा नगरी के नाम से ये जानी जाती है, अगला कुश्चन है, हाली में IPL में कौन सी नए टीम शामिल हुई है, तो देखे अभी तक IPL में 8 टीमे थी, लेकिन हाल में से जो RPSG है, यानि कि RPS Sanjeev Goyang का ग्रूप, इरो ने खरीदा है लखनो टीम को, कितने में खरीदा है, 7,090 करोड रुपे में, जबकि एहमदाबाद टीम को खरीदा है, CVC Capital Partners ने, कितने में तो ये खरीदा है, 5,625 करोड में, अभी किस ने खरीदा, चलिए किस ने खर पार्टिसिपेट करेंगी, IPLN की इंडियन प्रीमियर लीग, 2008 में इसका पहला एडिशन खेला गया था, अभी तक इसके 14 एडिशन खेले जा चुके हैं, जिसमें की 5 बार की विजएता टीम मुंबई इंडियन्स रही है, अभी रिसन के दिए हम बात करें, और 4 ये हाली में जो 67 राश्टी फिल्म पुरिसकार समारो रहा, इसमें चौती बार सर्व स्रिष्ट अभीनेत्री का खिताब ये जीत लिया है, कंगना रनाउत ने, ऑप्शन भी इसका राइट अंसर हो जाएगा, और 4 बार राश्टी फिल्म आवार्ड पाने वाली ये पहली अभ भोसले के लिए, साथ ही जो साउत की सूपरिश्टार है धनुष, इनहीं की फिल्म असुरन, इसके लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है, और कंगना रनाउत को मनी कर्णिका और पंगा के लिए मिला है, ठीक है, और इसमें जो बेस्ट फिल्म का अवार्ड रहा, ये इसकी भी ये ब्रैंट अम्बेसरर हाली में बनाई गयी है, विद्या बालन की दी हम बात करें, तो दीखिए जम्मु कश्मीर के गुलमर्ग में एक फायरिंग रेंज का नाम विद्या बालन के नाम पर रखा गया है, प्रियंका चोपड़ा की दी हम बात करें, तो मारा बिश्में अवर्ण पाने वाले यह पहली भारती बनी थी अगला कुश्चन है छाली में ज्यरी रिपोर्ट के नुसार दस व…. अब ,实 Dip को कहींबी अ've Ricky यह नहीं हो जीने पीड़ीं आप यूटियघ कर द Mü pik कर दूंगी अभी रिपोर्ट सूरी की गई है Global Coral Reef Monitoring Network के द्वारा इसमें 2009 से लेकर के 2018 के बीच का यह जो सर्वे था इसमें यह बात कही गई कि 14% प्रवालों में कमी देखने को मिली है प्रवाल इनिकी कोरल रीफ यह आप समस्ते ही होंगे जो उत्ला समुद्र होता है यहां पानी भरा है जल्मगने चट्टानों पर जो प्रवाल होते हैं प्रवाल यह आप जानते ही हों कंकाल आप कह सकते हैं तो बिसिकली यह जो कोरल रीफ है यह दक्षने प्रसांत महासागर में पाए जाते हैं आस्ट्रेलिया का जो एरिया है ना क्विंस्लेंड वाला एरिया जो कि मैंने मैप में भी आड़ किया यहां सबसे जादा प्रवाल भित्या पाए जाती है अब इनका काम क्या है तो देख प्रवात आना हैं तो इन चक्रवाती प्रभावों से भी यह समुद्र तटकी रक्षा करते हैं तो इसी के कारण यह चर्ची में आया है कि 14% की कमी देखने को मिल रही है प्रवाल बित्यों में अगला है हाली में दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट बिल्ले का नावरण कि कि द्वारा किया गया है दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट बिल्ला जो की अंठावन सॉरी 56.10 फिट का है लगभग लगभग आपके सकते 56-57 फिट का ही वजन इसका 9 टन है और यह चिनार की लकडी से बना है और इसी का जो अनावरण है यह किया गया है है हैधराबाद क् प्रसासन गाउं संग अभ्यान के शुरुआत की है प्रसासन गाउं के संग तो इस अभ्यान के शुरुआत अभी हाली में राजस्थान गवर्मेंट के द्वारा की गई है अब देखिए ग्रामेल लोग मतलब कि गाउं में जो लोग रहते हैं यह ज़्यादा दुनियादा भी शिकायत होती है इनका निवारण सरकार के द्वारा किया जा सके इसके लिए प्रसासन गाउं के संग इस अभ्यान के शुरात हाली में राजस्थान गवर्मेंट के द्वारा की गई है तो दूर दराज के इलाकों में सरकारी सेवाई इससे एजली पहुचाया जाने का करती है राजस्थान के दिए हम बात करें क्यापिटल जैपूर है जिसे आप पिंक सिटी के नाम से जानते हैं यहां के मुख्यमंत्री कौन है तो यह हैं अशोक गहलोत और राज जिपाल यह हैं कलराज मिश्रा रण थंबार सारिस्का निशनल पार्क यह राजस्थान में ह दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम यह बनना है इसकी घोशना कुसमें पहले ही की गई है और इसी जैपूर में भारत का पहला ओर्गन डोनर मेमोरियल यहने की अंगदान इसमारक यह भी इस्थापित किया गया है राजिस्थान का एक बिल है जो कि काफी जादा विवादों में था बाल विवार रजिस्ट्रेशन बिल अगला कुश्चन है हाली में युनाइटेड स्टेट से ग्रैंड प्रेक्स किसने जीता है तो जो मैक्स वेस्टरपन है जो कि नीदरलेंड से बिलॉंग करते हैं रेड बुल के स्थान पर और सर्जियो पेरेज जो कि मेक्सिको से बिलॉंग करते हैं यह रहे थे तीसरे स्थान पर अब यह कोश्चन मैंने रवजन के लिए रखा है फैजाबाद जंक्शन का नाम अयुद्या केंट करने का फैसला किया गया है जो कि कहां इस्तित है उत्तर प्रदेश मे इसके गोश्चन भी हाली में उत्तर प्रदेश गवर्मन के द्वारा की गई 1874 में स्थापित यह जो रेल्वे स्टेशन है यह अब आयोध्या कैंटी के नाम से जाना जाएगा यदि हम उत्तर प्रदेश में हालिया बदले गए नामों की बात करें तो जहां से रेल्वे स् सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले आज के लिए इतना थैंक यू सो मच